हे गाइस, क्या हाल चाल। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने Amazon Pay Later पे अपना ऑटो रीपेमेंट यहां पर सेटअप कैसे कर पाओगे। अगर आपने amazon ऐप पे अपना पे लेटर यहां पर एक्टिवेट किया हुआ है, आपके पे लेटर पे आप अपना पूरा लिमिट यहां पर यूज नहीं कर पा रहे हो, तो आपको एक काम करना होगा, अपने पे लेटर पे आपको अपना ऑटो रीपेमेंट यहां पर सेटअप करना होगा, तब जाके आप अपने पे लेटर का पूरा लिमिट यहां पर यूज कर पाओगे। क्योंकि जैसा कि आप लोग यहां पर देख सकते हो, मैंने अपना Amazon Pay Later यहां पर एक्टिवेट किया हुआ है। हमको पे लेटर पे टोटल यहां पर पच्चीस हजार रुपए की लिमिट यहां पर मिली हुई है, लेकिन हम जो है प्रेजेंट टाइम पे ओनली दस हजार ही यूज कर पाएंगे, क्योंकि हमारा ऑटो रीपेमेंट यहां पर सेटअप बाकी है। हम इसको पूरा कर लेंगे तो पंद्रह हजार और जो है यूज कर पाएंगे, टोटल पच्चीस हजार पूरा यूज कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसे आपको अपने Amazon Pay Later पे अपना ऑटो रीपेमेंट यहां पर कंप्लीट करना होगा। ऑटो रीपेमेंट क्या होता है मैं आपको लाइव जो है इस वीडियो में करके दिखाऊंगा और सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। इसके लिए आप एक काम करना, ये वीडियो आप जो है पूरा देख लेना, साथ में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और उसके साथ में अपने amazon ऐप को आप जो है अपडेट करके ओपन कर लेना। अब भाई लोग amazon ऐप को ओपन करने के बाद आप एक काम करना, नीचे चले आना, अमेज़न पे पे टैप करना, फिर आप एक काम करना, Amazon Pay Later पे टैप कर देना, फिर आपका Amazon Pay Later यहाँ पर ओपन हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद आपके Amazon Pay Later पे टोटल आपकी जितनी यहाँ पर लिमिट होगी आपको नीचे मिल जाएगी और जितना आप जो है प्रेजेंट टाइम पे यूज कर पाओगे उतना आपको ऊपर मिल जाएगा। अगर आपको पूरा लिमिट यूज करना है तो आप एक काम करना, अपना ऑटो रीपेमेंट सेटअप कर लेना। ऑटो रीपेमेंट का मतलब ये होता है कि आपको इस पे अपना एक जो है बैंक अकाउंट ऐड करके ऑटो पे सेटअप करना होगा, ताकि आप यहाँ पर पे लेटर यूज करके जो सामान बाई करो, जो शॉपिंग करो, उसका ईएमआई ये लोग आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट कर लें। इसलिए आपको ऑटो रीपेमेंट सेटअप करना होगा। तो कैसे करना होगा आइए मैं आपको करके दिखाता हूं। इसके लिए आप एक काम करना, यहीं पर टैप कर देना सेट ऑटो रीपेमेंट पे, यहां पर टैप करना। यहां पर टैप करने के बाद आपके सामने ऑटो पे सेट करने के लिए दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। पहला आप यूपीआई से कर पाओगे, दूसरा आप नेट बैंकिंग डेबिट कार्ड से कर पाओगे। जिससे आपको करना होगा आप जो है कर लेना। अगर आपको ने-, नेट बैंकिंग डेबिट कार्ड से करना है, यहाँ पर टैप करके नीचे चले आना, अपने बैंक का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, फिर यहाँ पर क्लिक करके प्रोसीड कर देना, फिर अपना अकाउंट नंबर डाल के वेरीफाई पे टैप करके ओके करना, अपने बैंक अकाउंट के डेबिट कार्ड का पूरा डिटेल डाल के ओके कर देना, फिर आपके नंबर पे ओटीपी जाएगा जो बैंक पे लिंक होगा डाल के ओके कर देना, आपका हो जाएगा, ठीक है।
तो फिलहाल भाई लोग मैं आपको यहाँ पर यूपीआई से करके दिखाऊंगा। यूपीआई पर सेलेक्ट करके नीचे आएंगे, अपना यूपीआई आईडी यहाँ पर डाल देंगे। वही वाली यूपीआई आईडी डालना जिसके नाम से आपने पे लेटर एक्टिवेट किया होगा, ठीक है, जिसका आईडी लगाया होगा। यूपीआई आईडी यहाँ पर डाल के आप जो है वेरीफाई पे टैप करके प्रोसीड कर देना। आपके यूपीआई आईडी पे एक यहाँ पर रिक्वेस्ट जाएगा ऑटो पे इनेबल करने के लिए, आप वहां से जाके उसको इनेबल कर देना। सेटअप ऑटो पे पे टैप करके आप इसको कर देना, ठीक है। आपके अकाउंट से पैसा नहीं कटेगा एक भी, बस यहाँ पर ऑटो पे जो है सेटअप हो रहा है, आप जो है परेशान ना होना, इसको कर देना। जैसे ही आप इसको कंप्लीट कर दोगे आपका ऑटो रीपेमेंट यहाँ पर सेटअप सक्सेसफुल हो जाएगा आपके Amazon Pay Later पे। फिर आप अपने पे लेटर का पूरा लिमिट यूज कर पाओगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो भाई लोग ऐसे करके आप जो है बहुत ही आसानी से अपने Amazon Pay Later पे अपना auto repayment setup successful कर पाओगे। मैंने आपको लाइव जो है करने का प्रोसेस करके दिखा दिया। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, पैसे कमाने हैं, तो आओ यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो।